जी नमस्कार मैं अखिलानन्द यादो आज हम बात करेंगे हलदलपूर में बने किसी बिज्ञान किंद्र की जो की आज से लगवक तीस वर्स पूर विकास फुरुसकल्पनाथ राय के प्रयास से बनाया गया था आपको बता दें कि यह क्रिसी बिज्यान किंद्र अपने मूल उद्देशियों से भटक कर सिर्फ कुछ बड़े और चुनिंदा किसानों के लिए ही कारे करता है प्राप्त जनकारी और प्राप्त तस्वीर के अनुसार हाल ही कि ये दिनों में किसी बिज्ञान केंद्र के परिसर में खड़े दर्जनों हरे भरे स्वस्त पेणों को बन विभाग के अनुमती की बगर ही कटवा दिया गया है जो की पर्यावरन के नियमों के खिलाप है जब किसी बिज्ञान केंद्र जैसी बड़ी और जिमेदार संस्ता दौरा इस प्रकार का कुकृत किया जाएगा तो भला आम लोगों में क्या संदेश पहुँचेगा आईए दिखाते हैं संजे यादो की एक रिपोर्ट इसी क्रम में हम देखाते हैं आपको एक और तस्वीर है हमारे सामने एक यहाँ पे पेंड दिख रहा है और आपको हम बता दें कि यह पेंड काटा गया है और हमें लग रहा है कि यह पेंड जो तस्वीरों में देख रहा है जैसा कि यह हरा होगा और आपको बता दूँ कि हरा पेंड काटने का अधिकार परियावरण के हिसाब से तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए और जरूरत भी नहीं है इस पेंड को काटने की हमें नहीं लगता क्योंकि यहाँ पे जो जगह है आप जगह दिखाएए इस पेंड से हमें नहीं लगता कि कोई भी नुकसान नहीं है अगर यह पेंड परियावरण के लिए सही नहीं है तो फिर गलत काहे है क्योंकि वैसे भी इस जगह कोई इस्तेमाल नहीं है वैसे भी यह कबार खाना बना हुआ है अब ऐसा भी नहीं के सकते कि इस प्रभारी है यहां के, जिनको जिम्मेदारी दी गई है, इस ज्ऑन के अंदर का, कहीं कुछ तो मिली भगत है, और कुछ न कुछ तो होगा, अब उनसे हम पूछेंगे सवाल करेंगे, कि इस हरे पेंड को आखिर कर काटा क्यों जरूरत क्या आयान थी क्योंकि यहां पे कोई ऐसा हमें नहीं लग रहा है जब ऐसे यह कबाड़ा बना हुआ है तो हमें यह नहीं लग रहा है कि इस पेंड को काट के कौन सा तीर मार लेंगे यह बिग्यान के अंदर और यहां पे त हमेखा कोई कई हैं जिननाइज Remember कि उस् vive Here 가지고 मगता है यहां पेड काते रहो और जमीन को साफ रखो तोनीन भी नहीं साफ है पेड तो साफ हो चुका है है नहीं से आप हो हम जो इनके प्रभारी हैं मगर आप तस्वीरों में दुरदसा देखकर आप आखलं कर सकते हैं कि हुआ और फूर सकते हैं आये जो जम्मिदार है dif भात करते हैं और जानते हैं जहिती है कि इतना उपिछित ह lenght होता रहा है तो आखरकार कहें होता रहा है हरे पौधे हरे ही होते हैं लेकिन अगर वो पौधे ज़ाड़ी है तो उनको साफ करना अवस्यक होता है जो पौधे फलदार है आद देख रहे हैं वो सब उसके प्रभाव में आकर के खतम हो रहे थे और जिसके कारण से जो ज़ाड़ियां थी उसे साफ किया गया है कोई पेड ऐसा नहीं कटा है कि जो फलदार हो जिससे पर्यावरान का नुक्सान कि कि सूरत मैं पेडू का काटा जाना ऊचित है आहाई है अनुचीत है यह अगर ऐसा हुआ है तो इसे लोगों के तिलाप करवाई हो रहा है क्योंकि पेड नहीं काटे जाते तो यह हरे पेड नहीं काटे जाते हैं परियाबरन के खराब होने के वाजर से हम लोगों के तमाग तरह की बिवारिया पैदा होती है इसलिए लगाया जाने के लिए बढ़ावा दिया जाना है तो यह हरे पेड़ों को काटा जाना उजित नहीं आप कोई इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं कर रहा है कि क्यों जाड़ी काटी तो इसका भगायती मुएना हो जखा जाए जाड़ी सब्सक्राइब करते हैं इसको देखा जाए तब वाल मोगा अधिकारी को दें कि जाड़ कटी है काम खतम हो जाएगा हरे पेड़ों की कटाई हो रही है और हुई है क्या पुजनकारी इसम है अब देखेने को तो मिला है कि भाई का कटाई हुई है कि अपने स्वारत में समाज का यह पूरे जंता का वहां नास हो रहा है अक्सिजन जब नहीं मिलेगा लोग पीडित होंगे बिमार होंगे